हेलो दोस्तो मैं प्रणाव आज आपके सामने हाजिर हूँ एक छोटा से वीडियो लेखे सो आज हम बात करने वाले हैं पैना सोनिक जो स्मार्ट एसी जो है उसके यूनिक फीचर के बारे में जनरली आप लोगों देखा हुगा कि मार्केट में अभी बहुत सारी ब्रांड के जो कनवर्टेबल एसी मिल रहे हैं सो कनवर्टेबल एसी का मतलब क्या है यानि कनवर्टेबल एसी करता क्या है कनवर्टेबल एसी जो है वो आपकी जो एसी की जो कुलिंग कैपेसिटी है उसको कनवर्ट करता है सो पैना सोनिक के जो यूनिक जो स्मार्ट एसी है उसमें हम लेके आये हैं Converti 7 features आप यहां पे देख पा रहे होंगे यहां पे जो Converti 7 के जो features है यानि कि हमने Converti 7 में साथ अलग-अलग cooling capacity के जो mode है वो हमने यहां पे दिये हुआ है तो यह जो 7 cooling capacity के जो mode है उसको आप अलग-अलग cooling capacity यानि साथ अलग-अलग mode में आप यूज कर सकते हो कैसे यानि कि जब आप घर में अभी अकेले हो तो आपको जल्ली बहुत यानि ठंडी की जरूर यानि बहुत cooling की जरूरत नहीं होती है तो आप अभी क्या करोगे तो यह जो AC है उसका जो cooling capacity है उसको आप 45 ड अगर आपके यहां पर आपके कोई friends या आपके कोई relative आ गए तो दो-तिन लोग आपके रूम में बढ़ गए तो आप अभी क्या करोगे वही जो 45 और 55 परसंट जो आप cooling capacity में इसी चला रहे थे उसको आप increase करके 70 या 80 तक ले जा सकते हो तो आपको एक comfortable cooling वापिस मिलना चाल 100 यानि कि full capacity या 110 यानि कि high capacity तक आप यूज कर सकते हो सो इस तरह से जो convert 7 features है उसमें आपको साथ अलग-अलग cooling capacity के convert करने के mode मिलेंगे जो की start होते है 45% से और end होते है 110 यानि के high capacity तो यह जो unique features है वह आपको AC में भी मिलता है AC में यानि कि अगर आपको इसको on करना है तो आ switch दिया हुआ है उसको आप यूज करके आप convert 7 mode जो है वह start कर सकते हो साथ ही साथ जो मेरा यह application है हमारा उसमें भी आपको convert 7 का option दिया गया है आप मेरा में से भी आप उसको operate कर सकते हो और यह जो convert 7 है वह आपको cool mode पे रखके चलाना पड़ेगा अगर cool mode के अलावा आपने क एक बार convert होने के बाद उसका time limit रहता है यानिके वह 30 minutes 60 minutes या one half an hour का रहता है टाइम उसके बाद वह deactive हो जाते हैं लेकिन panasonic का जो convert 7 features है उसमें अगर आप एक बार उसको convert कर दिया तो वह जब तक आप उसको deactive नहीं करोगे तब तक convert 7 का जो features है वह चलता रहेगा इसके साथ साथ panasonic दे रहा है आपको एक unique advantage जो है जो की है हमारा outdoor यह जो आप यहाँ पर देख रहे हो इसको हम superdima material बूलाता है superdima outdoor है superdima outdoor में उसकी जो खास्यत है वो यह है कि यह चार अलग-अलग material से बना हुआ है जो की है zinc, aluminum, magnesium और silicon यह चार material का पायदा यह है कि यह जो आपका outdoor है उसके उपर जंग लगने के यानि रस्ट लगने के chances बहुत ही कम है ठीक है तो आपने कई बार देखा हो कि जो coastal area र ज्यादा रहते है तो वो चीज यहां पर नहीं होगी क्योंकि हमने जो हमारा outdoor है उसमें जो cooling coil जो रहती है उसके उपर जो coating दिया हुआ है वो है हमारा silver coating तो silver coating की वज़े से जो आपका cooling coil है वो leakage होने के chances बहुत ही कम हो जाते हैं और साथ-साथ हमने यह जो eco tough casing है उसका हमने पांच साल का brand ने warranty दिया हुआ है जो अधर किसी भी brand में आपको नहीं मिलेगा तो दोस्तों आपको यह जो आज का जो features जो converti 7 और हमारा जो super outdoor material है वो आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताईए अगर आपको यह दोनो features हमारे पसंद आया है तो आप अभी market में जाए हमारा यह जो AC है वो purchase कीजे और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो please like और subscribe जरूर कीजे दन्यवाद